पुनः प्रयास करने से कभी मत घबराओ, क्योंकि इस बार शुरुआत शून्य से नहीं, अनुभव से होगी। तो इसी के साथ स्वागत है आपका आपके YouTube channel स्वादिष्ट चूल्हा में। सबसे पहले आज मैं आप लोगों को उत्तराखंड के प्रसिद्ध त्यौहार हरेले की बधाई देना चाहती हूँ, जो हमारे उत्तराखंड में धूमधाम से मनाया जाता है और जिसे हरियाली का प्रतीक माना जाता है। तो उसी के उपलक्ष्य में आज मैं आप लोगों के साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है रोट, जिसे प्रसाद स्वरूप जो है हमारे यहाँ पे बनाया जाता है। तो चलिए उसी की रेसिपी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देख सकते हैं ये है हमारा हरेला, जिसे हमारे वहाँ बोया जाता है और जिस दिन हरेला होता है उस दिन इसे काटा जाता है। तो इस तरीके से हम लोग अपने त्यौहार को सेलिब्रेट करते हैं। तो चलिए अब मैं आप लोगों के साथ जो है रेसिपी शेयर करूँगी, रोट की रेसिपी। तो सबसे पहले देखिए गुड़ का हम पाक बना लेंगे। तो पानी गर्म करेंगे, बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, बस आधे गिलास से थोड़ा ज़्यादा हमने पानी लिया हुआ है। और देख सकते हैं आप धीरे धीरे गुड़ जो है यहाँ पे मेल्ट हो गया है। गैस की आँच हमें यहाँ पे बहुत तेज़ नहीं रखनी है, मीडियम फ्लेम हमें रखनी है। गुड़ का पाक तैयार है, उसको हम साइड रख देंगे, मतलब हमने जो है छान के यहाँ पे ठंडा करके ले लिया है। तो हमें छान लेना है। और साथ ही साथ सामान आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या हमने लिया हुआ है। घी है, सूजी है, सौंफ है और गोला है और साथ ही साथ आटा है। तो सूजी लेते समय हमें ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा सूजी नहीं लेनी, जितना भी आटा लिया है हमने उसका एक चौथाई भाग हमें सूजी लेना है। सपोज़ अगर चार कटोरी आप आटा लेते हैं तो एक कटोरी सूजी, तो इसी रेशियो में आपको लेना है एक चौथाई सूजी है। साथ ही साथ सौंफ इसमें ऐड कर देंगे, गोला ऐड कर देंगे और मोयन के लिए यहाँ पर घी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो प्रसाद ये होता है तो इसीलिए घी का हम यूज करते हैं, ठीक है। तो चार से पाँच चम्मच इसमें घी जाएगा और देख सकते हैं आप चम्मच का साइज़ एकदम छोटा नहीं है, तो मोयन हमें इसमें अच्छे से डालना होता है। और विशेष रूप से सूजी जब हम ऐड करते हैं तो सूजी ऐड करने का हमें बहुत ध्यान रखना है। सूजी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर सूजी ज़्यादा ऐड हो जाएगी तो इससे क्या है, जो हमारी रोट है वो एकदम से टूटने लगेंगी। और सूजी डालने से ये होता है कि हमारी जो है रोट जो हमारी थोड़ी खस्ता सी जो है बनती हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा हमें अच्छे से इसको हाथों से जो है मैश कर लेना है। उसके बाद जो गुड़ का पाक जो हमने बनाया था जिसे हमने अच्छे से छान लिया है। और अभी हमें यहाँ पे थोड़ा मोयन कम लग रहा है क्योंकि हाथ में बंधने में नहीं आ रहा है, जो हम मिक्स करते हैं आटे के साथ, तो ये क्या है कि हाथ में बंधने में आना चाहिए थोड़ा सा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने इसे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसको हमें आटा गूंदना है टाइट टाइट सा, ठीक है। बिल्कुल गीला आटा नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा सा हम गुड़ का पाक डालेंगे और आटा तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर तैयार है हमारा जो है आटे, इसको हमने गूँथ लिया है आटे को, जो भी हमारी सारी चीज़ें थी सबको हमने अच्छे से मिक्स करके जो है गूँथ लिया है। तो अब इस तरीके से देखिए हमें यहाँ पे हाथों में जो है ले ही लेनी है। बहुत ही रोटी की तरह पतला तो नहीं होता है, थोड़ा साइज जो है इसका मोटा रहता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, इसको हाथों में लेके जो है अच्छे से हम लो, लोई इसकी बना लेनी है और इस तरीके से इनको हम तैयार करेंगे।
तो वैसे तो ये प्रसाद के रूप में जो है बनाया जाता है और अगर आप चाहें तो वैसे भी जैसे कभी बच्चों के लिए आप इस तरीके से जो है रेसिपी एक ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे। तो जो है एक हेल्दी रेसिपी होती है और बहुत बहुत जो है टेस्टी भी होता है ये साथ ही साथ खाने में। तो देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे तवे में हमने पहले जो है घी डाल लेना है और तवा हमारा गर्म है और कोशिश करनी है कि हमें तवा जो है मोटा ही लेना है, क्योंकि अगर हम पतला तवा लेंगे तो उसमें क्या रहेगा कि ये जल जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए ये हमने यहाँ पे अपना जो है रोट को हमने इसे डाल लिया है और हल्की हल्की आंच में हमें इसे पकाना है। और जब एक साइड अच्छे से पक जाती है, दो से तीन या चार मिनट हमारे लगेंगे हल्की आंच में, उसके बाद हमें जो है इसको हल्के हाथों से जो है पलट लेना है। देख सकते हैं इस तरीके से, ये देखिए। तो अब यहाँ पर भी हम थोड़ा इसमें ऑयल और डाल देंगे। तो इस तरीके से रोट जो है हमारी यहाँ पे तैयार होती है। बहुत कठिन इसको बनाना नहीं है, बट थोड़ा सा हमें रेशियो का ध्यान रखना होता है कि हमें किस चीज़ की मात्रा कितनी जो है रखनी है। तो यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा हमें उसकी सूजी का ध्यान रखना है। अगर सूजी बहुत कम ही हमको डालनी है, बिल्कुल चौथाई या उससे कम ही हमें सूजी डालनी है। तो देखिए अब इस तरीके से फिर दूसरी बेल दूसरी भी हम यहाँ पे रोट बेल लेंगे और ये रोट हमारी तैयार है। तो इस तरीके से हमें जो है रोट को अपनी सेक लेना है। थोड़ा घी की मात्रा इसमें ज़्यादा लगती है। तो इसी तरीके से रोट हमारी हमें जो है तैयार कर लेनी है। ये देखिए इसको बहुत सावधानी से जो है पलटना होता है, क्योंकि इसमें क्या है सूजी रहती है और जब गर्म ये पक पकता है तो एकदम से थोड़ा सा क्या हो जाता है कि सॉफ्ट हो जाता है। और जब रोट तैयार हो जाती है तो उसके बाद तो रोट फिर से जो है टाइट हो जाए, ठंडी होने पे जो है फिर ये एकदम नहीं टूटती है, फिर ये टाइट हो जाती है। तो इसी तरीके से हमें थोड़ा जब हम पका रहे होते हैं तो हमें हाथों से जो है एकदम से पलटने में थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि हमारी रोट ना टूटे। और बेलने में थोड़ा मोटा हमें बेलना है, बिल्कुल बारीक पतली रोटी जैसा नहीं बेलना है, क्योंकि रोट थोड़ी मोटी होती है तो तभी खाने में स्वाद आता है। और हल्की आंच में पकाना है जिससे अंदर तक ये पक सके। तो इस तरीके से जो है हमारे Uttarakhand में जो है रोट जो है बनाई जाती है। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो देख सकते हैं आप, ये तैयार है हमारी रोट और ये है हमारी रोट। तो इस हरेले के उत्सव पे जो है आप लोग भी जो है एक एक पेड़ जो है ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि हमें जो है अपने प्रकृति को जो है संरक्षण करना है, उसे बचाना है, जिससे हमें शुद्ध वायु और जल मिल सके। तो धन्यवाद, मिलते हैं नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ।